ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि कल है प्रदोष का बहुत ही प्यारा दिन। आपको सात चावल के दाने लेने हैं। आपकी जो भी कामना है बहुत जल्दी पूरी होगी। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझा रहा हूँ। बहुत ही ध्यान से इस उपाय को समझिएगा और करने की पूरी कोशिश करिएगा, मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और हमेशा की तरह मैं कहूँगा कि जो भी लोग अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो स्क्रीन पर सबसे पहले आपको चावल दिख रहा होगा। ये उपाय पूरा डिपेंड कर रहा है चावल के दाने के ऊपर। तो आपको सात चावल के दाने लेने हैं और वो चावल का दाना कहीं से कटा पिटा हुआ टूटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत लोग टूटा हुआ भी ले लेते हैं, टूटा नहीं लेना है। सात चावल के दाने बिल्कुल खड़े खड़े लेने हैं। साथ ही साथ स्क्रीन पर आपको बेलपत्र दिख रही है। कितनी बेलपत्र चाहिए? पांच बेलपत्र जो कहीं से कटा पिटा हुआ ना हो। बात आई समझ में? बहुत लोग बेलपत्र में बहुत ज़्यादा गलती करते हैं, कहीं से कोई सा भी बेलपत्र ले लेते हैं। ऐसा नहीं करना है। बेलपत्र हमेशा लिया करिए, महादेव को बहुत प्रिय होता है। बेलपत्र में माता सती माँ पार्वती का वास होता है, इसलिए भगवान शंकर को बेलपत्र बहुत प्रिय होता है। तो बेलपत्र हमेशा बहुत प्यारी लिया करिए। पांच बेलपत्र ले लिया। उसके बाद साथ ही साथ आपको चाहिए सात शमी के पत्ते। सात शमी के पत्ते आपको चाहिए। शमी के पत्ते तोड़ना आपको बताता हूँ। यहाँ से उठाया करिए और पूरा का पूरा ये एक पोर्शन तोड़ा करिए, एक शमी का पत्ता आपको माना जाएगा। इसी तरीके से सात शमी के पत्ते लेना। और साथ ही साथ आपको इस तरीके से एक कलश चाहिए, जल का पात्र लेना है, कोई सा भी नहीं लेना है, आपको तांबे का जल का पात्र लेना है। इस तांबे के जल के पात्र में आपको सबसे पहले जल भरना है। सात चावल के दाने जो मैंने आपको बताए हैं वो डालने हैं, पांच बेलपत्र आपको इसमें डालने हैं और सात शमी के पत्ते आपको इसी जल में डाल देने हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, इस जल में डालने के बाद सबसे पहले आपको अपने घर की चौखट पर आपको एक घी का दिया लंबी बाती का लगाना है। किसके नाम से? माता लक्ष्मी के नाम से। और हाँ, एक बात और ध्यान रखना, अगर आपके घर में भगवान शंकर की फोटो प्रतिमा हो तो वहां पर आप एक घी का दिया गोल बाती का श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए सबसे पहले शाम के टाइम पे प्रदोष काल में लगाना और दीपक लगाने के बाद उसके बाद इस कलश को उठाना और महादेव के मंदिर में पहुंचना, प्रदोष काल में ही पहुंचना, ठीक है। प्रदोष काल क्या होता है, यहाँ पे वीडियो आ रही होगी। अब पहुंचने के बाद क्या करना है, आपको उसी जल के पात्र से महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको समर्पित करते जाना है। थोड़ा थोड़ा जल की जो धार गिराएंगे वो बहुत ही धीरे धीरे गिराएंगे, ऐसा नहीं कि पहुंचे तुरंत पलट दिया उठा के, नहीं। जब आप जल को चढ़ाएं बहुत ही धीरे धीरे स्लो मोशन में जल की धार को गिराएंगे और साथ ही साथ आपको माता लक्ष्मी का स्मरण करना है, माँ पार्वती का स्मरण करना है और आपको अपनी कामना महादेव से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए कहनी है। जब आप जल की धार को धीरे धीरे गिराओगे तो आप ये देखोगे कि आपके जो लोटा है, आपका जो कलश है, उसमें जो भी आप डाले रहोगे, सात चावल के दाने, पांच बेलपत्र, सात समीपत्र, वो सब कुछ लोटे में रह जाएगा। उन सभी को एक एक करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको समर्पित करते जाना है। बेलपत्र जब आप समर्पित करना, जिस तरफ खड़े होकर के आपने जल चढ़ाया है उसी तरफ खड़े होकर के बेलपत्र चढ़ाना और बेलपत्र की जो डंडी होगी वो आपकी तरफ होनी चाहिए। तो मैंने कोशिश की है आपको अच्छा बताने की, समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आया तो बिल्कुल आप परेशान ना हो।
नीचे कमेंट में पूछें। और जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।